गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कल बच्चों मैंने धनीराम के बारे में आपको पढ़ाया था। धनीराम राम नाम के अनुसार धनीराम नहीं था, वह बहुत गरीब था। इस चैप्टर में उसके शिक्षक उसके बारे में याद करके लिख रहे हैं। वे बताते हैं कि एक बार बच्चों ने बताया कि धनीराम की कल सगाई होने वाली है। तब उनके शिक्षक उस धनीराम को समझाते हैं कि तुम अभी सगाई वगाई के चक्कर में मत पड़ो। तो धनीराम घर जाकर के सगाई करने से इनकार कर देता है तो उसके घर वाले उसे लात घूसों से मारते हैं। अब इससे आगे क्या होता है वह इस चैप्टर में हम पढ़ते हैं बेटा। शिक्षक बताते हैं कि रविवार का दिन था, छुट्टी का दिन, मैं सड़क पर चला जा रहा था। अचानक एक ओर से गुरुजी नमस्ते की आवाज़ से मैं चौंक पड़ा। गुरुजी नमस्ते की आवाज़ आई। आवाज़ की दिशा में देखा तो आँखों पर विश्वास न हुआ। सड़क के पास ही एक कोठी की चिनाई चल रही थी। मेरा प्रिय शिष्य धनीराम सिर पर कपड़ा बांधे ईंटों का भारी बोझ क्या कर रहा था? ढो रहा था। तब मैंने जाना कि वह अपना और अपनी विधवा माँ का खर्च चलाने के लिए हर छुट्टी के दिन मजदूरी करता है। उसे काम के बदले में मिलते हैं सिर्फ़ दो रुपए। कितने रुपए मिलते थे काम के बदले में? सिर्फ़ दो। तब मैं बालक की मातृ भक्ति और श्रम निष्ठा का कायल हुए बिना ना रह सका। यानी कि मैं उसकी मातृ भक्ति और श्रम निष्ठा को देख करके आश्चर्यचकित रह गया। शैशव की वह दुरावस्था देखकर मन भर आया। शैशव यानी बचपन की इस बुरी अवस्था को देख करके मन दुखी हो गया। कुछ समय बाद उस बालक को थोड़ी छात्रवृत्ति भी मिली। उस बालक को स्कूल से कुछ पैसे मिले, पर वह तो आवश्यकता के समुद्र में एक बूंद के समान थे मतलब कि वो बहुत कम पैसे थे। गर्मी, बरसात, कड़कड़ाती ठंड में मैंने धनीराम को सदा एक रूप और एक रस पाया, जिसे साबुत सूती कपड़े भी ढंग से मयस्सर यानी उपलब्ध ना हो, उसके लिए सर्दी में ऊनी कपड़े जुटा पाने का प्रश्न ही नहीं था, अर्थात कि वह ऊनी कपड़े भी नहीं पहन पाता। पहन पाता था, पर कपड़ों की कमी से ठंड से उसे जुकाम होते हुए मैंने कभी नहीं देखा था। यानी कि सर्दी में अगर उसके पास कपड़े नहीं होते थे तो उसको जुकाम भी नहीं होता था। क्यों? क्योंकि जो दयालु प्रकृति है, वो माता, दयालु प्रकृति जो माता है, वो साधारण व्यक्ति पर हर हृदय को सहनशील बना देती है। साधारण व्यक्ति के जो हृदय है, उसको क्या बना देती है? सहनशील, सहन शक्ति भर देती है उसके अंदर। धनीराम ने हाई स्कूल परीक्षा प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की थी, यानी दसवीं कक्षा प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण की थी। इंटरमीडिएट परीक्षा में भी उसे प्रथम श्रेणी ही प्राप्त हुई थी। उस सबने उसे क्या दी? शाबाशी दी, उसकी प्रशंसा की, पर शाबाशी और प्रशंसा मात्र तो किसी भूखे पेट को नहीं भर सकती, लेकिन शाबाशी देने से उसका भूखा पेट नहीं भर सकता था। शाब्दिक सहानुभूति प्रकट करने वालों को की तो इस दुनिया में कमी नहीं है, यानी शब्दों से सहानुभूति देने वालों की तो इस दुनिया में कमी नहीं है, किंतु किसी अशक्त असहाय को मन से सच्ची सहायता करने वाले कितने लोग होते हैं, किंतु जो असहाय लोग होते हैं उनकी सच्ची सहायता करने वाला बहुत ही कम लोग होते हैं।
धनीराम की सहायता करने को कोई आगे नहीं आया। अपने पुरुषार्थ के बल पर ही वह स्वाभिमानी किशोर आगे बढ़ता रहा। उसने किसी से सहायता की याचना भी नहीं की। यह संसार एक समुद्र है। ये जो संसार है एक समुद्र की तरह है। विस्मृति इसकी लहरें हैं। विस्मृति यानी भूल जाना और इन लह, और भूल जाना इसकी क्या है? लहरें हैं। इनमें अब तक ना जाने कितने लोग खो गए हैं, यानी कितने लोग आए हैं और कितने लोग चले गए हैं। हज़ारों पुरानों छात्रों के साथ धनीराम भी मेरी स्मृति से ओझल हो गया। हज़ारों पुराने छात्रों के साथ में जो धनीराम था वो भी मेरी याद से क्या हो गया? गायब हो गया। इस दुनिया में याद रखने के लिए अपने और अपने निकट संबंधियों के काम ही क्या कम है? इस दुनिया में याद रखने के लिए जो अपने लोग होते हैं उनके काम ही कम पड़ जाते हैं। स्वार्थ की प्रबलता दूसरों के सुख दुख की चिंता करने में सदैव बाधक बनकर खड़ी हो जाती है। कुछ ही वर्ष पहले की बात है, एक दिन दोपहर में एक जीप गाड़ी मेरे घर के सामने आकर रुकी। मैंने अपने धुंधलाते चश्मे से अपनी धोती के छोर से पहुंचकर साफ़ किया और आगंतुक को पहचानना चाहा, पर बूढ़ी आँखें जवाब दे चुकी थी, मतलब आँखें कमज़ोर हो, हो चुकी थी। आगंतुक ने मेरे पैर छुए और कुछ बोलने के लिए मुँह खोला तो स्मृति पटल पर स्मृति पटल पर पड़ी सारी गर्द साफ़ हो गई, यानी कि जो मुझे पहले याद नहीं था वो मुझे याद आ गया। चालीस वर्ष पुराना इतिहास ज़िंदा हो गया कि चालीस वर्ष पहले मैंने इस छात्र को देखा था, वह मुझे याद आ गया। यह मेरा वही प्रिय शिष्य धनी राम था जिसे मैंने विद्यालय व नेक सलाह के अलावा, विद्यादान व नेक सलाह के अलावा कुछ नहीं दे पाया था। मैंने अर्थात मैं उसकी और सहायता नहीं कर पाया था। थोड़ी देर बैठने के बाद मैंने जाना वह आज एक उच्च अधिकारी बन गया था। मैंने छेड़ने के अंदाज में उससे कहा कि सुनो धनीराम, तुम्हारी अभी सगाई हुई या नहीं हुई? पुरानी बातें याद करके उसके चेहरे पर एक बाल सुलभ लज्जा मुस्कुराहट खेल गई। कुछ उत्तर देने के बजाय उसने अपनी आईएएस बिटिया की शादी का निमंत्रण पत्र मैंने मेरे सामने रख दिया, यानी कि उसकी बेटी क्या बन गई थी? आईएएस, और उसकी क्या थी? शादी थी। उसका निमंत्रण पत्र वो अपने टीचर को देने आया था। इसका संदेश है कि शिक्षक के सम्मान की तुलना किसी भी चीज़ से नहीं की जा सकती बेटा।